भाई साहब, ये वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो BLUE Custom कार्ड है वो कैसे आपको क्रिएट करना है, कैसे बनाना है, वो भी अनलिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, तो चलो बिना टाइम वेस्ट के अब वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आपको अपनी आईडी के अंदर यहाँ पे डायमंड लेना है या टॉपअप करके यहाँ पे डायमंड लेना है तो आप लोग मेरे टीम कोड गिव अवे में आके ले सकते हो रेडीम कोड। तो आप लोग को बता दूं, मेरा जो टीम कोड गिव अवे होता है दोपहर को तीन बजे होता है। कमेंट में लिंक है Whatsapp की, उस पर जाके आप फॉलो कर लो और आप वीडियो के एंड में प्रूफ देख लेना। तो भाई अगर आपको पता नहीं है कि ये गिल्ड रूम कार्ड कैसे लेना है तो आप लोग जाओ मेरे चैनल पे देख लो, मैंने बताया है डिटेल में कि कैसे ये कार्ड इजीली आप ले सकते हो, जो कि मैंने ये वीडियो के बाद ही डाला है, तो जाके देख लेना वीडियो। बहुत ही इजी और बहुत ही यूजफुल वीडियो है ये गिल्ड रूम कार्ड के लिए। और हाँ, यहाँ पे अगर आप लोग को भाई दिवाली रॉयल का अनलिमिटेड वाउचर बनाना है, ये दोनों इमोट निकालना है, नहीं निकल रहा है, वो भी बिना गोल्ड खर्चा किए, तो भाई गोल्ड मत खर्चा करो, एक गोल्ड भी नहीं खर्चा होगा, मैं गारंटी दे रहा हूं। और आप यहाँ पे भाई ये जो दोनों है ना इमोट निकाल लोगे, वो भी ये वाउचर की मदद से देख सकते हो। 555 वाउचर है मेरे पास, वो भी यहाँ पे मैंने निकाला है ये सब कुछ रिवॉर्ड। दोनों इमोट निकालने के बाद भी मेरे पास अभी इतना वाउचर बचा है। या तो आप लोग मेरे चैनल पे जाके ये वाली वीडियो देख लो, अनलिमिटेड वाउचर वाली ये वाली वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आएगा किस तरीके से दिवाली रॉयल वाउचर आप ज्यादा से ज्यादा कम टाइम में बना सकते हो। और कमेंट में भी लिंक दे दिया है अनलिमिटेड वाउचर करके, उस पर क्लिक करके भी देख सकते हो। और भाई मैं चैलेंज दे रहा हूं, गारंटी के साथ चैलेंज दे रहा हूं, आप ज्यादा से ज्यादा टोकन बना लोगे। तो अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो देख सकते हो, छह दिन पहले मैंने यही वीडियो डाला था और देख लो पांच लाख सत्तर हजार लगभग व्यू होने आ गए हैं। तो भाई ऐसे ही साढ़े पांच लाख व्यू नहीं गया है, भाई काम की वीडियो है, आप जाके जरूर देखना ये वाली वीडियो। आप लोग भी ज्यादा से ज्यादा ये दिवाली रॉयल वाउचर बनाओगे, मैं गारंटी दे रहा हूं। तो भाई ये जो ब्लू रूम कार्ड है ये बनाने के लिए आप लोग को यहाँ आना पड़ेगा। देखो जहां कस्टम रूम बनाते थे ना, वहीं आपको आना पड़ेगा। और यहाँ पे आप आओगे तो आप लोग को दिखेगा दो कलर का कार्ड, एक येलो रूम कार्ड और एक ब्लू रूम कार्ड। तो ये ब्लू रूम कार्ड है जो गिल्ड रूम कार्ड बोल सकते हो आप। तो ये ब्लू वाला जो रूम कार्ड है ये बनाने के लिए आप लोग को करना क्या है, तो इसके लिए आप लोग को सिंपल यहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जो क्रिएट की बटन है ना, यहाँ पे आप लोग को क्रिएट पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग को भाई सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट बता दूं, जिसको भी ये येलो वाला बचा के रखना है तो आप सेव कर सकते हो अपना ये येलो रूम कार्ड, ये वाला यूज करना है। तो इसके लिए आप लोग को ब्लू वाला अगर बनाना है तो ब्लू के लिए आप लोग को नीचे दिखेगा रूम टाइप, मतलब आप लोग को दोनों रूम में से कौन सा रूम कार्ड बनाना है। ये जो येलो रेगुलर कार्ड है, येलो रूम जो रेगुलर रूम है वो वाला बनाना है, या ये गिल्ड रूम बनाना है जो ब्लू वाला रूम कार्ड है। तो यहाँ पे मैंने गिल्ड रूम ब्लू वाला सेलेक्ट कर लिया है और आप भी यही कर लेना। और अभी आप पूछो कि दोनों में फर्क क्या है, तो भाई दोनों में फर्क आप खुद ही देख लो, मैं डायरेक्ट बताऊंगा समझ में आएगा नहीं, आप खुद ही देख लेना। और हाँ, यहाँ पे जब ये सेलेक्ट करोगे ना तो घाई घाई में जल्दी जल्दी में कंफर्म मत कर देना, क्योंकि भाई आप लोग जो ये रूम कार्ड ले रहे हो ये मेहनत से मिल रहा है ब्लू रूम कार्ड, क्योंकि पहले जैसा नहीं है किसी और ने गिल्ड खींच दिया या 1800 डॉग टैग कंप्लीट कर दिया तो आपको कस्टम मिल गया। अब आपको खुद मेहनत करना है और खुद ये रूम कार्ड गिल्ड रूम जो ब्लू वाला जो रूम कार्ड है, ये ब्लू वाला रूम कार्ड खुद ही लेना पड़ेगा मेहनत करके। तो भाई मेहनत वेस्ट हो जाएगा अगर आपने गलती से जल्दी में यहाँ पे क्लिक करके यहाँ कर दिया। तो यहाँ पे आप लोग को जो करना है ना काम, वो सब इजीली कर लो। जैसे कि अगर आपको पासवर्ड डालना है वन टू वन करके जो भी दर रखना है वो आप अपने हिसाब से रख लो पासवर्ड। और यहाँ पे क्लैश स्क्वाड लगाना है क्लैश स्क्वाड लगा लो, बैटल रॉयल लगाना है बैटल रॉयल लगा लो, चाहे लोन वुल्फ लगाना है लोन वुल्फ लगा लो, जो भी आप लोग को जमता है मैच खेलना वो मैच आप लगा सकते हो। तो नॉर्मली ज्यादातर लोग क्लैश स्क्वाड खेलते हैं, तो क्लैश स्क्वाड पे हम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे मैप सेलेक्ट कर लो, नेक्स्ट एरा में खेलना है या बरमूडा में खेलना है। तो वैसे हमें बरमूडा में खेलना है तो बरमूडा मैंने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद टीम मोड दिखा रहा है, तो टीम मोड के लिए आप लोग को यहाँ सेलेक्ट सोलो देखने मिल रहा है, डुओ। देखो अगर वन we one खेलना है तो सोलो वाला सेलेक्ट कर लेना, अगर टू we to खेलना है तो आप लोग डुओ सेलेक्ट कर लो, स्क्वाड खेलना है फोर we four तो आप ये वाला कर सकते हो, और सिक्स we six खेलना है तो भाई यहाँ पे भाई ये अलग लेवल का, मतलब सिक्स we six अगर आपने गेम देखा है तो भाई बड़ा खतरनाक गेम होता है यार, इतने प्लेयर हो जाते हैं आपस में लड़ते हैं यार, कॉमेडी कॉमेडी मैच लगता है। तो चलो आप लोग को जो भी सेलेक्ट करना है, वन we one खेलना है वन we one कर लेना। तो चलो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ सिक्स we six की जो भी बंदे हैं भाई उनको मौका मिल जाए आने के लिए, क्योंकि मैं खेलूंगा नहीं, बस आप लोग को वीडियो बनाने के लिए कस्टम रूम कार्ड में मैंने बनाया कस्टम, ये जो वीडियो बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ब्लू रूम कार्ड लिया हूँ। तो चलो यहाँ पे मैं सिक्स we six कर लेता हूँ और इसी के साथ यहाँ पे हम कर क्या लेते हैं, देखो प्लेयर वेयर को ऐसी रहने देना, जो स्पेक्टेटर्स है इसको भी ऐसी रहने देना, और मिनिमम लेवल देखो अगर आप लोग को ऐसा करना है जो भी कस्टम में आए ना तो भाई उनका लेवल होना चाहिए चालीस से ऊपर। अब देखो चालीस के ऊपर रहेगा ना तो भाई गेम प्ले उसका रहेगा, वरना ये आंडू पांडू आ जाएंगे दस बीस, दस बीस लेवल वाले, तो भाई आपको पता ही है गेम कैसा रहेगा उन लोग का और कस्टम भी कितना टट्टी जाएगा। तो इसके लिए चालीस लेवल कर लेना अगर आप लोग को रैंडम के साथ खेलना है तो, ठीक है, वरना इसकी जरूरत नहीं है करने की। और उसी के साथ यहाँ पे ब्लू वाले पे सेलेक्ट करते ही आप लोग को कर देना है ओके। आप लोग को यहाँ पे कंफर्म पे नहीं क्लिक करना है। अब जब ये सब हो जाए ना तो आप लोग को अब गेम पे आना है। गेम पे आने के बाद आपको पहले मैं बोल रहा हूँ भाई गलती से ना इस पे कर दोगे तो भाई जो चीजें आपको सेट करना वो सेट नहीं कर पाओगे। उसके बाद आप गेम पे आना, देखो रूम के नीचे गेम है, गेम पे आओगे तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा भाई स्टोर कौन सा चाहिए, रैंडम स्टोर चाहिए, कॉम्पिटिटिव स्टोर या क्रेजी स्टोर या हार्डकोर स्टोर। तो भाई अपने को तो फर्क नहीं पड़ता है, तो इसके लिए रैंडम स्टोर रख देते हैं। और यहाँ पे आप लोग को राउंड लिखा है तो आप लोग को बताना है कि भाई कितने राउंड का होना चाहिए गेम। तेरह राउंड का होगा तो मतलब कि यहाँ पे छह छह राउंड दोनों का होने के बाद एक लास्ट राउंड आएगा, वो तेरहवां राउंड, जिसका भी सात राउंड हो जाएगा, जो सातवां मैच जीत जाएगा वो भाई साहब यहाँ पे कस्टम खत्म हो जाएगा। टोटल तेरह राउंड का है। अगर आप लोग को ग्यारह राउंड का करना है ग्यारह का कर सकते हो, जो भी करना है। और उसी के साथ यहाँ पे डिफॉल्ट कॉइन है, तो आप लोग जब गेम प्ले स्टार्ट करते हो कस्टम वस्टम तो उसमें अक्सर देखोगे आपको पाँच सौ ही कॉइन मिलता है। तो अगर यहाँ पे आप लोग को कॉइन बढ़ाना है तो आप नौ हजार नौ सौ कॉइन कर सकते हो। देखो यार बहुत ज्यादा कॉइन हो गई, तो ये कर लोगे तो बेटर रहेगा। सबके पास ज्यादा कॉइन रहेगी तो सब अपने हिसाब से वेस्ट है, गन है, ग्लू वॉल है, जो भी जिसको जो लेना है वो लेगा ही, एकदम इत्मीनान से, किसी को घाई मत करो। तो चलो यहाँ पे मैंने डिफॉल्ट कॉइन यहाँ पे 9950 कर दिया है और उसके बाद यहाँ पे रैंडम बफ पे आप लोग को नो ही रहने देना है। देखो यहाँ पे कुछ बफ मत करो वरना फिर वो कस्टम में मजा नहीं रहेगा। और साइबर एयर ड्रॉप को भाई ऑन यस है तो भाई इसको नो कर दो, क्योंकि भाई ड्रॉप ड्रॉप आएगा ना तो फिर वो मजा नहीं रहे। कस्टम खेलने का मतलब है भाई सब क्लियर हो, आमने सामने बंदा और वो हिसाब से अपना अलग लेवल में खेले, ठीक है। तो यहाँ पे एचपी भी उतना ही रहने देना और यहाँ पे जो ईपी है इसको आप 200 कर सकते हो और जंप हाइट ऐसी रहने देना। देखो जंप हाइट को छेड़ना मत, ना जंप हाइट ना मूवमेंट स्पीड, अगर ये दोनों को छेड़ दिया आपने तो भाई यहाँ पे गेम प्ले में भाई बहुत प्रॉब्लम होगी, मजा नहीं आएगा, समझ लो वो कस्टम आपका बर्बाद हो जाएगा। तो ये सब उंगली मत करो। मेन जो उंगली करने वाली चीज है वो राउंड में उंगली करना है आपको, और इसी के साथ में डिफॉल्ट कॉइन अगर आपको उंगली करना तो डिफॉल्ट कॉइन में कर सकते हो। और यहाँ पे नीचे अगर आप आओगे तो नीचे देखने मिल रहा है एनवायरमेंट, तो एनवायरमेंट डे है तो डे ही रहने देना, फॉल डैमेज येस है तो उसको नो कर दो यार। देखो बहुत सारे प्लेयर्स है ऊपर से कुछ जंप लेते हैं तो उनकी हेल्थ कम हो जाती है, फिर भाई थोड़ा नाइंसाफी वाला गेम लगता है, तो इसके लिए फॉल डैमेज को नो कर दिया करो। और हायर टायर लूट जोन तो इसको भी नो कर दो, नहीं चाहिए यार कोई लूट वूट। और यहाँ पे हाई टीममेट निक नेम और मेरे ख्याल से हाँ यस कर लेते हैं। और प्रीशियस एम को यहाँ पे रहने देते हैं यस ही, और लोड आउट यस, और इन गेम मिशन यस, ठीक है। और यहाँ पे लिमिटेड एमओ, जो सबसे मेन काम आपको करना है वो है भाई यहाँ लिमिटेड एमओ का। यहाँ पे लिमिटेड एमओ का अगर आपने यस पे रखा तो भाई यहाँ पे अनलिमिटेड ग्लू वॉल नहीं मिलेगा, बस एक ग्लू वॉल मिला है आपने लगाया खत्म, तो भाई फायदा ही क्या। तो इसी के लिए आप लोग जरा ध्यान देना, जो लिमिटेड एमओ है वो वो यस पे ना वो नो पे रहे, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या कि जो जो अनलिमिटेड ग्लू वॉल है, जो अनलिमिटेड गोली जो मिलती है आप लोग को, यही यही वजह से आती है, लिमिटेड एमओ आपका नो रहता है, ठीक है। तो इसको नो याद से कर लेना और एयर ड्रॉप नो कर देना। और जेनरिक एनिमी आउटफिट, मतलब जो भाई बंदे लोग का जो आउटफिट होता है ना, वो आउटफिट की जगह एक अलग से आउटफिट बनाए बनाएगा, तो उसके लिए अगर यस करोगे तो मत करना यस यार, मैंने एक बार किया था, एकदम अजीब बंदे लगते हैं। और नो कर रहना इसको भी। और फ्रेंडली फायर को यहाँ पे नो किया है तो नो ही रहने दो। और कैरेक्टर स्किल को भाई यस पे रहने देना, गन एट्रीब्यूट्स पे भी यस, ठीक है। सब कुछ यहाँ पे तो हो गया है। अब यहाँ पे आप आओगे ऑब्जर्व पे। अब ऑब्जर्व पे जैसे आप आओगे तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा एक्सपेक्टेड अपॉन एलिमिनेशन, तो यस कर देना और ये सब यस कर देना। और एमुलेटर अगर आप नहीं चाहते कोई बंदा एमुलेटर वाला है तो यहाँ पे भाई साहब यहाँ पे लिखा है ब्लॉक एमुलेटर, तो यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको एडवांस सेटिंग पे आना है और यहाँ पे आप लोग को एक नया सिस्टम और यहाँ पे आप लोग को एक सिस्टम देखने मिल रहा है स्टोर और इकोनॉमी का। अब यहाँ पे अगर आप आओगे तो यहाँ पे एडवांस सेटिंग देखने मिल रही है और यहाँ पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे ये ऑन हो जाएगा, तो इसको ऑन करना है, ठीक है। तो ये ऑन जैसे कर लोगे तो आप लोग को यहाँ पे सब दिखेगा, चाहे वो यूएसपी हो, देखो यूएसपी टू कितना 500 कॉइन में, तो आप लोग को अगर आप लोग को जो भी गन यहाँ रखना है कस्टम रूम के अंदर, जैसे मुझे फार्मस नहीं रखना है, खाली डेजर्ट ईगल डेजर्ट ईगल, तो भाई सब गन हटा दो। यहाँ पे मैंने डेजर्ट ईगल लिखा, यहाँ पे मैंने डेजर्ट ईगल रखा और इसका जो प्राइस इसको जीरो कर देता हूँ भाई, मतलब एक भी कॉइन नहीं कटेगा, ठीक है। और इसके बाद ए एन नाइन और ये फार्मस और ये सब हटा हटा के यहाँ पे भाई चलो एम फोर ए वन और भाई चलो ठीक है ये हो गया। और इसी के साथ नीचे आके पी नाइनटी, मतलब जितने भी गन्स है आप सब हटा के डेजर्ट ईगल करना चाहते हो डेजर्ट ईगल के साथ वन we one कर लो। और यहाँ मैं आप लोग को भाई टिप्स एंड ट्रिक बता रहा हूँ ये कस्टम रूम कार्ड के बारे में, तो वो आप फॉलो करोगे तो आपके लिए ही अच्छा है भाई, मेरा इसमें कुछ नहीं जाता, आपका ही लॉस है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो अच्छे खासे यहाँ पे हो चुके हैं ऑग, तो यहाँ पे देख सकते हो अच्छे खासे यहाँ पे मैंने गन निकाल दिया, मतलब ऑलमोस्ट निकाल दिए नहीं यार, अच्छे खासे हैं। तो चलो ठीक है, यहाँ पे जब आप सब कुछ हटा लोगे ना तो उसके बाद यस कर देना। तो चलो फटाफट यहाँ पे हम हटा देते हैं, बहुत ज्यादा है यार, यहाँ पे फ्लैश व्लैश दिया है, ग्रेनेड है, स्मोक है, कुछ नहीं चाहिए भाई गेम के अंदर। गेम का जो है ना सिस्टम वो खराब हो जाता है ये सब चीजों की वजह से। रिपेयर किट रहने दो और इसी के साथ में यहाँ पे लेवल टू का वेस्ट भी रहने दो और लेवल थ्री का वेस्ट रहने दो यार, और लेवल फोर और फोर का हेलमेट और वेस्ट, और अपने हिसाब से आपको जो सेट करना है, लेवल फोर का करना है वेस्ट तो लेवल फोर का कर सकते हो, नहीं करना है मत करो, ठीक है। तो चलो ये तो हो गई बात हमारे एडवांस सेटिंग के बारे में जो कस्टम के अंदर रहता है। और ये करने के बाद आपको करना क्या है, आपको सिंपली एक काम करना है। देखो यहाँ पे भाई कोई गलती तो नहीं हो रही है, बाद में ये होगा कि भाई आपने ये किया वो किया, तो भाई गलती नहीं होना चाहिए। और भाई यहाँ पे चलो ठीक, इसी के साथ यहाँ पे मिनी टरेट और डिकॉय ग्रेनेड आप लोग को बहुत ज्यादा देखने मिल रहा है। तो ये सब सेटिंग करने के बाद आप लोग इकोनॉमी पे आना, और इकोनॉमी पे आने के बाद आप लोग को यहाँ पे दिखेगा राउंड, और यहाँ पे आपको दिखेगा राउंड। तो राउंड को यहाँ पे स्क्रॉल करके आप लोग को पंद्रह कर लेना है। देखो तेरह पे आप लोग ने वहां पे सेट किया था, लेकिन यहाँ पे आपको पंद्रह करना है, ठीक है। पंद्रह जैसे कर लोगे उसके बाद पहले राउंड में कितना कॉइन मिलना चाहिए, तीसरे राउंड में कितना कॉइन मिलना चाहिए, पांचवें में कितना मिलना चाहिए, सातवें राउंड में कितना कॉइन, दूसरे राउंड में कितना कॉइन मिलना चाहिए, तीसरे में, चौथे में और ये छठे में। तो भाई इस तरीके से यहाँ पे अलग अलग राउंड का यहाँ पे कॉइन दे रहा है freefire. और भाई अपने को जब है मौका तो भाई बढ़ा लो ना भाई, खत्म, क्या करना है कंजूसी करके। तो चलो यहाँ पे ये चीज होने के बाद अब आपको जो कंफर्म वाली बटन है उस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे पॉपअप होगा कि यहाँ पे जो ब्लू कस्टम रूम कार्ड है वो आपको बनाना है कि नहीं। तो भाई हमको तो बनाना है। और यहाँ पे जैसे फिर मैं कर, कंफर्म पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है हमारा न्यू कस्टम रूम कार्ड, आप लोग के सामने मैंने क्रिएट किया, वो भी अनलिमिटेड, देख सकते हो लिमिटेड एमओ नो है, ठीक है। और यहाँ पे भाई कोई बंदा नहीं आ रहा है, तो चलो यहाँ पे हम इन्वाइट कर लेते हैं कुछ बंदे को और देख लेते हैं कोई बंदा आता है कि नहीं। तो भाई मुझे नहीं लगता है कोई बंदा आएगा, और ये टाइम कोई जाग रहा है कि नहीं भाई। चलो कुछ बंदे हैं जाग रहे हैं, देखते हैं भाई, अगर आ जाते तो अच्छी बात है, उनको हम कस्टम खिला देंगे, लेकिन नहीं आते तो भाई उनका लॉस है। तो भाई कोई आ रहा नहीं है। तो चलो यहाँ पे तो चलो यहाँ पे मैंने आपको डिटेल में बता दिया कि किस तरीके से आप ब्लू रूम कार्ड क्रिएट कर सकते हो, वो भी अनलिमिटेड ग्लू वॉल वाला। तो भाई ये जो आपको सेटिंग बताया है ये आप कर सकते हो, पहले भी करते थे, लेकिन यहाँ पे कुछ अभी आप बोलोगे यार दोनों में फर्क क्या है, मुझे सब सेम लगा येलो और ब्लू वाला। तो भाई यहाँ पे सेम नहीं है, दोनों में फर्क है। अगर आप दोनों कंपेरिजन करोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि भाई दोनों में क्या डिफरेंस है। तो, तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया। और भाई कोई बंदा नहीं आ रहा है तो भाई मुझे लगता है ये कस्टम मेरा वेस्ट होगा, तो कोई नहीं, देखते हैं वेस्ट होता है क्या होता है। वैसे अगर कोई आ जाए तो भाई मैं वन we one लगा के छोड़ के यहाँ पे मैं बैक कर लूंगा। तो भाई छोड़ो, यहाँ पे एक कस्टम मेरा लगता है बर्बाद होगा। तो चलो यहाँ पे हम कस्टम को यहाँ पे बैक कर लेते हैं। और भाई एक कस्टम मिला था मेहनत से, मतलब ब्लू कस्टम रूम कार्ड मैंने बनाया है, कोई बंदा नहीं आ रहा है, तो भाई यहाँ पे एक कस्टम मेरा बर्बाद होने जा रहा है। तो चलो कोई नहीं, बर्बाद होगा होगा। यहाँ पे हम एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे हम सेटिंग में जाके पासवर्ड ही हटा देते हैं कि भाई जो भी आए भाई आ जाए। और कस्टम बर-, ये क्या है, रेडीम, भाई ये रेडीम, चलो ठीक है, मैंने यहाँ पे हटा दिया है पासवर्ड। और पासवर्ड हटाने के बाद भी देखते हैं कोई आता है कि नहीं। मुझे तो नहीं लग रहा भाई कोई आएगा, क्योंकि अभी ब्लू कस्टम रूम कार्ड अभी है नहीं किसी के पास और वहां पे कोई कोशिश नहीं कर रहा है जाके यहाँ पे कस्टम में घुसने की। तो यहाँ पे कोई नहीं, अगर कोई बंदा नहीं आएगा तो यहाँ पे मैं इसको एग्जिट कर दूंगा। तो फाइनली यहाँ पे काफी टाइम रुकने के बाद भी अभी तक कोई बंदा नहीं आया है। तो चलो यहाँ पे मैं एग्जिट कर देता हूँ कस्टम, अब कर ही भी क्या सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एग्जिट कर दिया है, कस्टम कार्ड मेरा बर्बाद हो गया है, लेकिन कोई नहीं। उम्मीद करता हूँ आप लोग को यहाँ पे समझ में आ गया कि किस तरीके से आप लोग को कस्टम रूम कार्ड लेना है एक्सचेंज करके, और ये जो नया ब्लू कस्टम रूम कार्ड है वो आप लोग भाई कैसे बना सकते हो, जो कि कंफ्यूजन जो भी है वो मैंने दूर कर दिया है। देखो दोनों में कुछ फर्क नहीं है, दोनों सेम है, बस ये गिल्ड 2.0 लाया है तो भाई इसके लिए कुछ नया तो डिजाइनिंग विजाइनिंग चाहिए ना, तो इसके लिए इसने नया ब्लू कलर कर दिया, थोड़ा सा डिजाइनिंग 9-10 कर दिया, तो और यहाँ पे हो चुका है नया रूम कार्ड। तो बस कुछ नहीं है, फीचर देखे आपने 100% सेम है, चाहे आप येलो वाला रूम, चाहे आप ये येलो वाला रूम कार्ड देख लो चाहे ब्लू वाला, दोनों में कुछ अंतर नहीं है। और वैसे भी जो सेटिंग मैंने आपको बताया कस्टम बनाने की, वो सेटिंग भाई बहुत टाइम से है, तो भाई कोई इसमें कॉपी वॉपी की बात ही नहीं आती है। तो भाई दोनों कस्टम रूम कार्ड एकदम सेम है, कुछ फर्क नहीं है, बस नया सिस्टम लाया इसी के लिए नया कार्ड भी ला दिया है, जिससे लोगों को लगे कि भाई हाँ अब नया कस्टम रूम आया है, फर्क नहीं है, सीधी बात ये है। और हाँ, जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे याद से कर देना। मैंने अपना काम किया यार, आप भी ईमानदारी से अपना काम कर दोगे तो यार दिल से अच्छा लगेगा, जो कि फ्री में होता है। और उससे आगे मैं क्या बोलूं, आप समझदार हो क्या करने बोल रहा हूं। तो देखते हैं कितने लोग लाइक और सब्सक्राइब करते हैं। तो भाई सब टीम कोड मैंने दे दिया है Whatsapp चैनल पे, और देखते हैं कौन प्लेयर सबसे पहले आता है मेरे ग्रुप में। जो भी आएगा उसको मैं दूंगा गूगल प्ले का रिडीम कोड। और अगर आप नए हो या पहली बार आए हो तो आपको बता दूं, मैं डेली दोपहर को 3 बजे अपने Whatsapp चैनल पे, देखो Whatsapp के अंदर एक नया चैनल का फीचर आया है, वो चैनल मेरा जाके ज्वाइन कर लो, आप लोग को कमेंट में लिंक मिल जाएगा, वहां पे मैं टीम कोड देता हूं, वो टीम कोड लेके आप मेरे ग्रुप में आओगे तो आप लोग को मैं दूंगा रिडीम कोड। तो देखते हैं सबसे पहला प्लेयर कौन आता है। तो मैंने टीम कोड दे दिया है अपने Whatsapp वाले ग्रुप में, मतलब Whatsapp वाले चैनल पे, ग्रुप और चैनल अलग होता है, तो वो चैनल जाके ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पे जो सबसे पहला प्लेयर आया है मकरन जीरो सेवन, तो चलो यहाँ पे माइक ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पे अलाउ कर देते हैं हम। और मकरन आवाज़ आ रही है? हेलो मकरन, आवाज़ आ रही है मेरी?
गुड आफ्टरनून हाँ भैया।
तो चलो ठीक है, आपको मैं गूगल प्ले का रिडीम कोड दे रहा हूँ ग्रुप में, तो आप कॉपी करके रिडीम करके बताना रिडीम हुआ कि नहीं।
ओके भैया thank you.
तो ये रहा आपका रिडीम कोड और ये ग्रुप में मैंने पेस्ट किया, ओके, और ये सेंड, तो मैंने सेंड कर दिया है, तो आप रिडीम करके बताओ रिडीम हुआ।
ओके भैया पाँच मिनट रुको मैं आपको आया।
पाँच मिनट बहुत ज़्यादा होता है, सब वेट कर रहे हैं, एक मिनट के अंदर।
रुको एक मिनट।
हाँ जल्दी।
हाँ हो गया भैया।
रिडीम कोड रिडीम हो गया है, तो चलो ठीक है, आप एग्जिट ले लो ग्रुप से और नेक्स्ट प्लेयर को आने दो, ठीक है, चलो बाय।
हाँ हाँ। ओके भैया thank you भैया बाय।
ओके बाय बाय। और यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर है डेविल एम डेविल मास्टर। तो चलो यहाँ पे डेविल मास्टर, आवाज़ आ रही है आपको?
हेलो भाई।
आवाज़ आ रही है?
हाँ भाई।
तो चलो ठीक है, आपको मैं गूगल पे का रिडीम कोड दे रहा हूँ ग्रुप में, तो आप रिडीम करके बताना रिडीम हुआ कि नहीं।
ओके भाई। भाई मेरा लो एंड डिवाइस है तो हाँ भाई।
बैक हो जाएगा। आ, आ, तो पहले काम करो, नहीं अब कुछ भी नहीं कर सकते यार, तो ठीक है अब क्या कर सकते हैं यार, इसके लिए ना पहले से प्ले स्टोर ओपन करके रखा करो, आ, शायद से उसमें बैक ना हो। चलो ठीक है मैं देता हूँ रेडीम कोड, अगर बैक होता है तो फिर कर भी क्या सकते हो। वैसे भी रेडीम कोड सही है, कोई रेडीम नहीं करा है, फ्रेश बनाया रहता हूँ। ये आपका रेडीम कोड मैंने सेंड कर दिया है, आप ये रेडीम करके बताओ रेडीम हुआ, ठीक है।
ओके भाई। ठीक भाई।
कॉपी करके रेडीम करो, देखो कोशिश करना बैक ना हो गेम।
ठीक भाई। भाई एक बार ज़रा बनी मंडल के साथ आप स्क्रीनशॉट लेना।
बनी बंडल तो पहना ही,
अच्छा भाई सॉरी भाई मैं वो रिसोर्स पैक निकाल
मतलब हिप हॉप के साथ कर, मतलब हिप हॉप कर देता हूँ।
Thank you भाई बस।
ओके ओके चलो रेडीम करके मेरे को बताओ, एग्जिट मत लो।
ठीक भाई।
ओके ओके और यहाँ पे भाई वो एग्जिट ले लिया यार, यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर आ गया है देवी। तो चलो अब क्या कर सकते हो, उसने पहले ही बोला था उसका लो एंड डिवाइस है। तो देवी आवाज़ आ रही है? देवी आवाज़ आ रही है क्या? हेलो देवी आवाज़ आ रही है मेरी? तो भाई इसको आवाज़ नहीं आ रही, इसको मैं किक कर रहा हूँ।
हाँ
और चलो ठीक है, आवाज़ आ रही है ना। तो आपको मैं गूगल प्ले का रिडीम कोड दे रहा हूँ ग्रुप में, तो आप रिडीम करके बताना रिडीम हुआ।
ओके भाई।
ओ ये रहा आपका रिडीम कोड कॉपी और ग्रुप में ये पेस्ट, ओके और सेंड। तो देखो मैंने भेज दिया ग्रुप में, कॉपी करके रिडीम करके बताओ रिडीम हुआ। हेलो हेलो रिडीम हुआ कि नहीं? हेलो आवाज़ आ रही है क्या? हेलो आवाज़ आ रही है?
हो गया ब्रो।
रिडीम हो गया?
आ रही हाँ हो गया।
तो चलो ठीक है, तो यहाँ पे आपको बता दूं, अगर आपको भी इसी तरीके से रिडीम कोड लेना है तो आप लोग भी ले सकते हो। तो आपको कमेंट में Whatsapp चैनल का लिंक है, उस पर क्लिक करके मेरा Whatsapp चैनल ज्वाइन कर लो। और आपको दोपहर को तीन बजे मैं दूंगा टीम कोड, वो टीम कोड लेके मेरे ग्रुप में आओगे तो आप मेरे वीडियो में भी आ जाओगे, आप मेरे से पर्सनली बात कर सकते हो और रिडीम कोड भी मिल जाएगा। तो बस अगर आप लोग को आना है तो कमेंट में मैंने Whatsapp चैनल का लिंक दे दिया, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे ही से कर लेना। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Thank you, bye. तो चलो देवी एग्जिट लेता हूँ, बाय। तो देखते हैं कितने लोग अपना काम करते हैं। मैंने तो अपना काम कर दिया और ईमानदारी से आप लोग करोगे कि नहीं वो मुझे देखने मिल जाएगा। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Thank you, bye bye.